दोस्तो आज की वीडियो में डिस्कस करूंगी गोद्रेज की गरासिया इंसेक्टिसाइड के बारे में इसका टेकनिकल कंटेंट क्या आता है मोड ओफेक्षिन क्या है कौन-कौन सी फसलों में कौन-कौन सी स्टेज में आप यूज कर सकते हैं कौन-कौन से इंसेक्ट को ये बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है साथ इसका कॉम्बिनेशन क्या है प्राइस, डौज, संपुन जानकरी इस वीडियो में कवर करूंगी तो वीडियो के अन तक जरूर बने रहें नमस्कार दोस्तो, माहूँ अनीता सिंग आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चेनल इंडियन और्गेनिक जर्नी दोस्तो वीडियो शुरूर होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे सारे लेटेस्ट अबडेट आप तक फटाफट पहुंशते रहें गोद्रेज की गरासिया इंसेक्टिसाइड में तेकनिकल कंटेंट आता है फलक्स मेटमाइड 10% EC फ़ॉर में ये आता है EC यानि इम्पलसी फाइबल कंसंटेड फ़ॉर में ये होता है लिक्विड फ़ॉर में ये आता है इसके मोड ओफ एक्शन के बात की जाए प्रिवेंटी और क्यूरेटिव दोनों तरीके से ये काम करता है इसको आप कौन-कौन से फसलों में इस्तिमाल कर सकते हैं तो सभी परकार की सबजी वर्गिये फसलें जैसे कि मेर्च, टमाटर, गोबी, प्याज, बेंगन, बिंडी, लोकी, तोरे, करेला उसके साथी अनाजवर की फसलें जैसे गेहूं, धान, कपास, मका, गन्ना, सब में यूज कर सकते हैं उसके साथी बागवानी में सभी परकार के प्लांट्स में इस्तिमाल कर सकते हैं और फूलों की खेती में भी आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं कौन कौन से इंसेक्ट को ये इफेक्टिव रूप से कंट्रोल करता है तो थ्रीप्स होपर्स उनके साथी कैटरपिलर्स को भी कंट्रोल करता है और माइट्स को भी कंट्रोल कर लेता है दोस्तो इसका अभी कोई अल्टरनेटिव नहीं है और किसानोंने बहुत ज़ए इसका भी यूज़ भी नहीं किया है इसलिए ये बहुत ज़ए इफेक्टिव है रिजल्ट से इसके वहूत अच्छे आते है फसलों में कौन से स्टेज में इसको यूज़ करना चाहिए तो किसी भी स्टेज में बे जीजेक इसका इस्तेमाल कर सकते हैं प्राइस की बात की जाए तो 100 ml की बोटल है में ये मेरे पास जिस पर MRP है 1625 रुपए और मार्केट में लगबग 1200 से 2500 में ये आवेलेबल हो जाता है प्राइस वाइस ये बहुत ही कोस्टली इंसेक्टिसाइड होता है इसकी डोज की बात की जाए तो इसकी परफेक्टी डोज है दोस्तों अगर आप प्रिवेंटिव इसका यूज करेंगे तो 1500 से 170 ml 200 लिटर पानी में आप मिक्स करके एक एकड़ के लिए यूज करें लेकिन अगर इले लट सुन्डी का प्रकॉप बहुत ज़्यादा है त्रिप्स का प्रकॉप ज़्यादा है साथी वह उपर्स का भी प्रकॉप है तो फिर आप इसकी डोज एक एमल पर लिटर के साब से भी गोल तयार करके अपने फसलों में स्प्रे कर सकते हैं इसका रेनफार्स ने समय है कम से कम दोस्तों 6-7 गंटे तक बारिश नहीं आने चीए क्योंकि यह contact insecticide है तो इसलिए अगर तुरंट बारिश आगी तो result आपको नहीं मिलेगा कम से कम जब पूरा दिन आपको लगे कि बारिश नहीं आएगी उसी समय आप इसका इस्प्रे करेंगे तो पूर इसका पूरा result देखने को मिलेगा इसका result टाइम है 10-15 दिन तक बहुत अच्छे से insect को कंट्रोल करता है लेकिन अगें कि तुरंट इस्प्रे के बारिश नहीं आनी चीए क्योंकि यह contact insecticide होता है लास्ट में विशेश टिप जरूर द्यान दखें दोस्तों कि यह थोड़ा सा costly insecticide है तो preventive में इसको यूज नहीं करना चीए इसकी जगह आप बहुत सारे insecticide में मार्केट में उनको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसका यूज जब करें जब आपको लगे कि आपकी क्रोप में इल्ली लट्टी सुंडी त्रिप्स वगरे का बहुत ज़्यादा प्रकोफ हो चुका है या फिर अभी जैसे बारिश वगरे का सीजन है कि अभी insect का दीरे दीरे प्रकोफ ज़्यादा हो रहा है और आपकी महेंगी फसल है तो फिर आप उस situation में आप इसको यूज करें और भी कोई क्यूरी है कमेंट बॉक्स में आप मुझसे अपना सवाल पूछ सकते हैं जानकर या अच्छी लगी है वीडियो को लाइक जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा किसान दोस्तों तक शेर जरूर करें धन्यवाद